आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
The question is all are archegoniate except bryophytes, angiosperms, pteridophytes and gymnosperms. तो चार प्लांट ग्रुप हमें दिए गए हैं। जो प्लांट ग्रुप हमारा आर्किगोनिएट का एग्जाम्पल नहीं है वो हमसे पूछा गया है। तो आर्किगोनिएट ये जो प्लांट्स हैं इनका मतलब क्या है? तो बात करेंगे हम यहाँ पर आर्किगोनिया की। ये क्या है हमारा फीमेल सेक्स ऑर्गन है जो कि प्लांट्स के अंदर होता है, जो कि क्या प्रोड्यूस करेगा? एग प्रोड्यूस करता है। फीमेल सेक्स ऑर्गन है तो फीमेल गैमीट यहाँ पर प्रेजेंट होता है जो होगा एग। दूसरा, अगर प्लांट्स के अंदर हम बात करें मेल मेल सेक्स ऑर्गन की, तो मेल सेक्स ऑर्गन होगा यहाँ पर एंथ्रीडिया, जो कि क्या प्रोड्यूस करेगा? मेल गैमीट एंथ्रेजॉइड्स। तो ये हमारे मेल और फीमेल सेक्स ऑर्गन होते हैं। तो जिन प्लांट्स के अंदर आर्किगोनिया प्रेजेंट होगा फीमेल सेक्स ऑर्गन, वो आर्किगोनिएट्स कहलाएंगे। तो ब्रायोफाइट्स के अंदर होता है। एंजियोस्पर्म्स की अगर हम बात करें, एंजियोस्पर्म्स होंगे हमारे फ्लावरिंग प्लांट्स। क्या हैं ये? फ्लावरिंग प्लांट्स हैं। यहाँ पर अगर हम मेल सेक्स ऑर्गन देखें तो स्टेमिन होगा। फीमेल सेक्स ऑर्गन देखें तो यहाँ पर फीमेल सेक्स ऑर्गन पिस्टल होता है। पिस्टल के अंदर हमारी प्रेजेंट होती है ओवेरी, और ओवेरी के अंदर हमारे क्या होते हैं? ओव्यूल्स होते हैं, और यहीं पर हमारा फीमेल गैमेटोफाइट प्रेजेंट होता है। और एंजियोस्पर्म के अंदर जो हमारा फीमेल गैमेटोफाइट होता है वो होगा एम्ब्रियो सैक। एम्ब्रियो सैक के अंदर हमारा female gamete egg cell present होगा। तो यहाँ पर archegonia as a female sex organ present नहीं होता है, तो ये हमारा आर्किगोनिएट का एग्जाम्पल नहीं है। टेरिडोफाइट्स और जिम्नोस्पर्म्स के अंदर भी ये प्रेजेंट होता है। तो करेक्ट ऑप्शन होगा सेकंड।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।